महिलाओं की जो legal marriage एज है उसको 18 से बढ़ाकर 21 साल करने के लिए लोकसभा में हाल ही में एक बिल आया था जिसका नाम था prohibition of child marriage amendment act 2021। इस बिल के अंदर ये प्रोविज़न है कि जो महिलाओं का legal marriage एज है उसको बढ़ा के 18 से 21 कर दिया जाए। अब ये जो महिलाओं का अभी प्रेजेंट legal marriage एज है वो है 18, राइट। तो जो बिल हमारे पास आया है prohibition of child marriage amendment act, उसमें 18 से बोला जा रहा है कि महिलाओं का जो लीगल एज है उसको 21 कर दिया जाए। इस बिल को लेके कि सच में क्या होना चाहिए, क्या 21 हो जाना चाहिए या 18 ही ठीक है, और अगर 21 होना चाहिए तो क्यों होना चाहिए, इसको लेके काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं। पॉजिटिव आर्ग्यूमेंट्स हैं, कुछ कुछ निगेटिव आर्ग्यूमेंट्स हैं। और बड़ी बात यह है कि दोनों ही arguments, positive arguments that is the arguments जो इसके favour में हैं और जो आर्ग्यूमेंट्स इनके, अ, निगेटिव में, इनके, अ, favour में नहीं है, दोनों ही बड़े मजबूत आर्ग्यूमेंट्स हैं। और हम देखेंगे, एनालाइज करेंगे कि आखिर, अ, क्यों सरकार इस बिल को लाई है और इसके पीछे क्या वजह है। 2020 में यानी 2020 के अंदर एक कमेटी बनाई गई थी जिसे बोलते हैं जया जेटली कमेटी। जया जेटली कमेटी को, अ, काम दिया गया था कि जो महिलाओं का मैरिज एज है और फिर जो महिलाओं का न्यूट्रिशनल स्टेटस है और ओवरऑल हेल्थ स्टेटस है उसके बीच का जो रिलेशन है उसको समझा जाए और फिर रिकमेंडेशन दिया जाए। Jaya Jaitly commission, uh, committee after going through lot of deliberations in universities, colleges, young people, काफ़ी सारे लोगों से बात करने के बाद जो रिकमेंडेशंस दी है उनमें से एक रिकमेंडेशन ये है कि महिलाओं का legal marriage एज को 18 से बढ़ाकर 21 कर दिया जाए। ठीक है, तो इसी जया जेटली कमेटी के रिकमेंडेशन पर सरकार prohibition of child marriage, prohibition of child marriage amendment, child marriage amendment bill लेके आई है 2021 के अंदर लोकसभा के अंदर। अभी प्रेजेंट स्टेटस ये बिल का ये है कि इसको पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में भेज दिया गया है और, अ, जब पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के अंदर डेलिब्रेशंस होंगे फिर ये वापस, अ, लोकसभा में आएंगे तो फिर से इस पर बात किया जाएगा। अभी हम ये समझेंगे कि आखिर इसके, अ, सपोर्ट में आर्ग्यूमेंट्स क्या हैं और इसके खिलाफ आर्ग्यूमेंट्स क्या हैं। स्टार्ट करते हैं कि इस बिल के लाने के पीछे, इस बिल को लाने के पीछे सरकार का क्या मत है, what are the arguments which government has considered for introducing this bill and raising the legal marriage age of young women from 18 to 21. So start करते हैं। पहला आर्ग्यूमेंट जो आपके पास है वो है इक्वलिटी को लेके। आर्टिकल 15 जो कॉन्स्टिट्यूशन का है उसमें ये है prohibition of you know the state shall not discriminate against any citizens of India only on the ground of religion, race, caste, sex and place of birth. तो ये सब सेक्स के बेसिस पर जो डिस्क्रिमिनेशन है वो स्टेट नहीं कर सकती, आर्टिकल 15 के अंदर लिखा हुआ है। अगर आप देखेंगे जो prohibition of child marriage act है तो उसमें जो मेल हैं उनका जो legal marriage है वो 21 और महिलाओं का है 18। तो ये डिस्क्रिमिनेशन क्यों? पहला पॉइंट ये है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं, इक्वलिटी चाहिए। दूसरा, इक्वलिटी के अंदर ही United Nations sustainable development goal जो हमारा 5 है वो भी इक्वलिटी को प्रमोट करने के लिए है। You know United Nations sustainable development goals वो हैं जो स्टेट्स को इनकरेज करते हैं कि कुछ टारगेट्स जो हैं उसको आप 2030 तक, यानी अब से लेके 10 साल 9 साल के अंदर उसको अचीव करना है। तो फिर ये अगर यहाँ पर इनइक्वलिटी रह जाएगा तो हमारा जो टारगेट नंबर 5 है वो कैसे हम अचीव कर पाएंगे। इसलिए ज़रूरी है कि मैरिज एज को बराबर किया जाए। एक आर्ग्यूमेंट इसके पक्ष में। दूसरा, टीनेज प्रेगनेंसीज। टीनेज यानी 13 टू 19, 18 ईयर्स में अगर आप गर्ल्स को मैरिज कर दे रहे हैं तो जो है प्रेगनेंसी, टीनेज प्रेगनेंसी हो रही है, उसके कारण वुमेन का ओवरऑल हेल्थ जो है उस पर काफ़ी बुरा इम्पैक्ट पड़ता है। तो अगर हम उस मैरिज एज को बढ़ाकर 21 कर दें तो वुमेन का जो ओवरऑल हेल्थ है वो कहीं ना कहीं उसमें इम्प्रूवमेंट आएगी। दूसरा आर्ग्यूमेंट ये है कि मिसकैरेज और स्टिल बर्थ जो है इस एज में काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है, 16, 17, 18, 19 में काफ़ी ज़्यादा मिसकैरेज का जो प्रोपोर्शनलिटी है वो इस एज में ज़्यादा होती है। तो अगर हम महिलाओं का एज को अगर बढ़ा दें तो कहीं ना कहीं हम इससे, इसको रोक सकते हैं, इसको कम कर सकते हैं। दूसरा जो तीसरा पॉजिटिव पॉइंट हमारे पास है, इंडिया में आपने अगर मेरा इससे पहले का वीडियो सोशल इश्यूज़ पर देखा होगा तो उसमें हमने बात की थी status of you know health in India, status of health, health care in India, जिसमें हमने बात किया था कि इंडिया के अंदर किस तरीक़ा से इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट यानी हर अगर एक हज़ार बच्चा जीवित पैदा होता है तो उसमें कितना बच्चा ऐसा है जो एक साल के पहले ही जिसका डेथ हो जाता है। तो infant mortality rate, maternal mortality rate और अनीमिया, इंडिया में एनीमिक वोमेन काफ़ी ज़्यादा है। Almost more than fifty percent women जो इंडिया में है वो अनीमिक वोमेन है और उनमें से भी सबसे ज़्यादा जो टीनेज वोमेन है। तो कहीं ना कहीं अगर हम यहाँ पर अगर हेल्थ स्टेटस को सुधार दें तो अनीमिया और IMR और MMR का जो खतरा है वो महिलाओं में कम हो सकता है। ये बड़ा ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट है इसके favour में। तीसरा जो पॉइंट जो सरकार जिसको लेके काफ़ी ज़्यादा जिसको लेके गंभीर है वो है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंसी को लेके। कहना ये है सरकार का कि अगर आप 18 इयर्स में नहीं मैरिज करके 20 20 you know 21 years तक ले जाते हो तो गर्ल्स तीन साल में क्या करेंगी, उनको चांस मिलेगा और ज़्यादा education you know education attainment का, वो और ज़्यादा हायर एजुकेशंस में जाएंगी, उनको उनके उनका स्किल डेवलप होगा और फिर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी उनका बढ़ेंगी। अगर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी, अगर लड़कियां ज़्यादा एम्प्लॉयड होंगी तो फाइनेंशियल डिपेंडेंसी जो है उनका वो कहीं ना कहीं कम होगा और वोमेन फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होंगी और इसके कारण हमारा Women empowerment भी होगा, परिवार के अंदर भी और समाज के अंदर भी। अगर वोमेन इंडिपेंडेंट होती है फाइनेंशियली तो उनकी बातों को वैल्यू दिया जाता है, राइट, उनका समाज के अंदर कद बढ़ता है। तो सरकार का ये एक बहुत बड़ा मंशा है इसके पीछे, राइट। और लास्ट जो हमारा एक अनइंटेंडेड कंसिक्वेंसेस का ये हो सकता है कि पॉपुलेशन कंट्रोल, अनइंटेंडेड कंसिक्वेंस, क्योंकि सरकार तो ये नहीं करे, गवर्नमेंट तो ये नहीं करे कि हम पॉपुलेशन कंट्रोल करना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप 18 से 21 कर देंगे मैरिज एज तो हमारा पॉपुलेशन डेफिनेटली कंट्रोल्ड होगा, क्योंकि तीन साल का गैप के बाद अगर शादी होगा तो निश्चित रूप से हमारा पॉपुलेशन जो इतना तेज़ी से बढ़ रहा है, by some estimates we are going to surpass China very recently, तो वो कहीं ना कहीं कंट्रोल में आएगा। हमारे पास रिसोर्सेज आप जानते हैं, चाहे वो वाटर हो चाहे लैंड हो, वो काफ़ी डेफिनेट क्वांटिटी में है, तो उस पर भी एक बड़ा ही पॉजिटिव असर होगा पॉपुलेशन पर। अब जानते हैं कि ये जो बिल है और ये जो 21 इयर्स एज है, इसके खिलाफ भी काफ़ी सारे आर्ग्यूमेंट्स हैं। This is the reason why the bill has been refer to parliamentary standing committee. देखते हैं क्या क्या इसके खिलाफ आर्ग्यूमेंट्स हैं। पहला, malnutrition का जो आप हवाला यहाँ दे रहे हैं, यहाँ पर जो आप ओवरऑल हेल्थ की बातें कर रहे हैं, malnutrition की बात कर रहे हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि अर्ली मैरिज के कारण ही ये malnutrition हो रही है। इसका सबसे बड़ा जो रीज़न है वो है पॉवर्टी।
और पॉवर्टी के कारण ही जो malnutrition है वो महिलाओं में ज़्यादा हो रही है। ऐसा नहीं है कि जिन महिलाओं का शादी गांव में भी 22 इयर्स या 23 इयर्स में हो रहा है उन वो malnutrition से बिल्कुल ही फ्री हैं, ऐसा बिल्कुल भी केस नहीं है। तो ऐसे में ये कह देना कि सिर्फ 18 इयर्स में शादियां हो रही हैं इसलिए malnutrition के शिकार हैं, तो that is not like valid point. Okay, तो सबसे बड़ा रीज़न हमारा है पॉवर्टी, और पॉवर्टी कैसे हटेगी? इन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन से हटेगी, और फिर हमको है जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है उसको सुधारने से हमारा इम्प्रूव होगा, ना कि मैरिज एज को ऊपर कर देने से, राइट। तो ये बड़ा ही एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद अर्ली मिसकैरेज है, उसके कारण भी, क्योंकि अगर आप पॉवर्टी होगा तो फिर सही से जो हेल्थ केयर मिलना चाहिए जो प्रेग्नेंट वुमेन को, वो मिलता नहीं है, तो फिर उसके कारण भी ये सब समस्याएं आती हैं। जिसको प्री नेटल केयर कहते हैं वो सही से मिल नहीं पाता। That is why the women are malnutrition, suffering from malnutrition and anaemia, right. दूसरा आर्ग्यूमेंट जो है हमारे पास वो है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी को लेके। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स act में मेल और फीमेल दोनों को जो वोटिंग का अधिकार दिया गया वो है 18 इयर्स, राइट। तो अगर कोई लड़की 18 साल में एमपी, एमएलए ये सब का चुनाव करने का डिसीजन ले सकती है कि who should be the prime minister of India, who should be the chief minister of her respective state, then why you know can't see you know make decision of her life partner, that is a big question here. तो क्यों नहीं अगर कोई महिला प्राइम मिनिस्टर चूज करने में सक्षम है, चीफ मिनिस्टर चूज करने में सक्षम है, तो फिर वो अपना लाइफ पार्टनर चूज करने में या फिर अपना लाइफ का इतना इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने में क्यों सक्षम नहीं आप समझते हैं? तो कहीं ना कहीं ये वोमेन का एक इन्फेंटी, उसको बोल सकते हैं इन्फेंटिसाइजेशन हो रहा है कहीं ना कहीं, कि आप, आप जब वोटिंग का मामला आता है तो आप उसको टू एडल्ट टू वोट, मतलब काफ़ी समझदार मानते हैं, लेकिन अगर जब शादी का बात आता है तो बोलते हैं कि टू यंग, अभी काफ़ी बच्चा है, कैसे शादी होगा। तो ये एक बड़ा ही यू नो कॉन्ट्राडिक्टरी आर्ग्यूमेंट है कि आप वोटिंग का अधिकार 18 साल में दे रहे हो और फिर वो फिर 21 कर रहे हो, तो ये एक आर्ग्यूमेंट है। तीसरा हमारा है कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में 1989 में एक रिजोल्यूशन पास हुआ था जिसमें मिनिमम मैरिज एज को 18 इयर्स माना गया था, और India is a signatory to that United Nation General Assembly 1989 resolution. तो अगर आप किसी इंटरनेशनल फोरम पर जाके एक कमिटमेंट करते हो और फिर वो आपका कमिटमेंट को ही आप कहीं ना कहीं वो नहीं निभाते हो, तो कहीं ना कहीं आपके क्रेडेंशियल्स पर फिर वो आपका जो कमिटमेंट है उस पर एक बात आ जाती है।
तो ये एक इंटरनेशनल एंगल से आप देखेंगे तो उसके खिलाफ आर्ग्यूमेंट्स है कि आपने इंटरनेशनल फोरम पर जाके आ, कुछ कमिट किया है, कुछ कमिटमेंट करी है आपने, तो फिर वो आपको निभाना पड़ेगा। तो अगर आप 21 कर देते हैं तो कहीं ना कहीं उस कमिटमेंट से आप वो हो रहे हैं। तीसरा, चौथा जो सबसे इम्पोर्टेंट आर्ग्यूमेंट है वो है POCSO act के लेकर, prevention of children from sexual offence act. उसमें ये बात है कि जो कंसेंसुअल सेक्स का एज है वो है 18 इयर्स, यानी कोई भी दो एडल्ट रजामंदी से sex, you know they can have sex at the age of 18, any two adults like. Now if you raise the age of marriage to 21, अगर आप मैरिज एज को 21 तक लेके जाते हैं तो अगर और कंसेंसुअल सेक्स को 18 पर ही रखते हैं तो होगा क्या कि फिर अनवेड मदर्स यानी कुंवारी माताओं और फिर भ्रूण हत्या का मामला बढ़ सकता है, क्योंकि महिलाएं फिर आज़ाद हैं कंसेंसुअल सेक्स के लिए, लेकिन वो शादी नहीं कर सकती, तो फिर वो क्या होगा, अनवेड मदर्स हो जाएंगी और फिर फर्टिसाइड भी कराना होगा। तो इसमें फिर एक बढ़ you know this this two activities can increase, तो फिर ये भी एक बड़ा ही गंभीर समस्या है। सबसे लास्ट जो इसके खिलाफ आर्ग्यूमेंट है वो है poor implementation of the existing law. जो अभी हमारे पास लॉ है, prohibition of child marriage 2006 का जो लॉ है, उसमें uh, जो 18 इयर्स भी रखा गया, तो आप नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 का डेटा 2021 के अंदर जो आया था उसमें बताया गया है कि 23.5% of the women in India get married at an age which is less than 18 years. तो 18 साल से पहले लगभग 23.5% महिलाओं का शादी हो रहा है इंडिया में। तो ये काफ़ी बहुत बड़ा अमाउंट है, you know, क्योंकि 23.5% को अगर राउंड फिगर में आप देखें तो अप्रॉक्सीमेटली अगर माने 25, तो हर चार में से एक लड़की जो है 18 साल से नीचे शादी हो रहा है उसका। तो 16 years, 15 years, even 14, 13 years में भी शादियां हो रही हैं। तो कहीं ना कहीं हम जो एग्जिस्टिंग लॉ हैं उसको ही सही से इम्प्लीमेंट करने में हम वो सक्सेस नहीं हुआ। तो हमारे पास विकल्प क्या है? जाहिर है ये आ, ये पूरा आर्ग्यूमेंट्स जो हमारे पास हैं इनको पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में कंसिडर किया जाएगा, इसके ऊपर डेलिब्रेशंस होंगी। 31 मेंबर पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के पास ये बिल गया हुआ है, तो जाहिर है इन सब बातों पर चर्चा होंगी। फ़िलहाल ये होना चाहिए कि इस बिल के साथ और भी काफ़ी सारे कानून में बदलाव लाने होंगे और उसके बाद सबसे बड़ा जो काम करना होगा वो है सोशल अवेयरनेस का, क्योंकि कानून तो ले आया आपने, लेकिन क्या सोसाइटी उस बात को एक्सेप्ट करेगी या नहीं करेगी, इस कानून का सफलता जो है उसी बात पर निर्भर करेगी। तो एक पॉइंट तो सबसे बड़ा ये है हमारे पास कि हमें सोशल अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ाना होगा, माइंडसेट चेंज करना होगा, हमारा लड़कियों के प्रति जो एटीट्यूड है वो बदलना पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादातर जो महिलाओं का शादी होता है वो पॉवर्टी के कारण होता है। और दूसरा सबसे बड़ा रीज़न है पैट्रियार्कल माइंडसेट हमारा जो है। हम ये मानते हैं कि लड़कियां जो हैं वो लड़कों से ज़्यादा तेज़ी से बायोलॉजिकली डेवलप होती हैं और जल्दी मैच्योर हो जाती हैं, और लड़कों का क्या, लड़के हमेशा ही मैच्योर रहते हैं। तो तो इस ये जो माइंडसेट है हमारा, इसको बदलने का ज़रूरत है और लड़कियों को चांस देने का ज़रूरत ज़रूर है। और सोसाइटी के अंदर जो परसेप्शन है गर्ल्स को लेके, उसको कहीं ना कहीं बदलना होगा, पॉवर्टी से लड़ना होगा, ताकि हम इस बिल को अगर 21 इयर्स भी अगर हम ले आते हैं तो इसको इफ़ेक्टिवली इम्प्लीमेंट करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम जो गार्जियंस हैं, जो फैमिली है हमारे यहाँ, जो हमारा सोसाइटी है ओवरऑल, उसका जो माइंडसेट है, उसका जो एटीट्यूड है, उसमें हम बहुत बड़ा बदलाव ला पाएंगे, तभी जाके ये फिर सारी चीज़ें ये सक्सेसफुल हो पाएंगी और फिर वोमेन का सही से एम्पावरमेंट हो पाएगा, right. Because this whole topic can be freezed into a single topic, that is women empowerment. हम Women empowerment करना चाहते हैं, तो Women empowerment के लिए हमको सोशल अवेयरनेस और सोशल एटीट्यूड चेंज करना पड़ेगा। So in this video we can conclude here. Uh, in next video we we will come with a next you know uh, uh, different type of social issue. So up till that, take care and goodbye. Thank you.